जहन दोस्तो दोस्तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ अगर भरती ने कर रही है और सेंटर से हमें पता नहीं चलता कि ओनलाइन रेजिस्टेशन इस सेंटर में होगा या नहीं होगा अब बात में पता चलता है कि ओनलाइन रेजिस्टेशन हो चुका है अब आपको इस दिन इस दिन आना है तो दोस्तो इसमें हमारी गलती है या सेंटर वालों की गलती है नमस्कार दोस्तो मेरा नाम अतुल मैथिल और आप देखरे हैं हमारा YouTube चैनल UHQ Relation Army दोस्तो आज मैं आपको एक सेंटर की रिलेशन भरती के बारे में बताने बाला हूं दोस्तो सेंटर क जो भरती है आर्मन क्रॉप रेजिमेंट सेंटर की रिलेशन भरती एक दिसमबर से स्टार्ट होने वाली है दोस्तो अब हमारे पास चार्ट आया है अब दोस्तो इसमें लिखाए कि आपके हापर ऑनलाइन रेजिस्टरेशन पहले स्टार्ट होएं तो आप उन्हीं भाईय क्या करें हमको कैसे जाना है क्योंकि यहां पर सिर्फ जिन भायों ने रजिस्ट्रेशन किया है ओनलाइन वही इस सेंटर में जा सकते हैं ऐसी अफ़वा निकलके आ दोस्तो आज मैं आपको पूरी जानकारी इस सेंटर के ऊपर बताने वाला हूँ तो वीडियो थोड़ सी लंबी हो जाएगी तो इसलिए आपसे माफी चाहते हैं वीडियो को द्यान से देखना और मैं आपको बताऊंगो आपको इस सेंटर के अंदर कैसे जाना है कैसे जो सब्सक्राइब कर लेना है यहाँ पर जो आपका रेड बटन है उसको प्रेस कर देना हम दो यानि की 20,000 सब्सक्राइबर के बहुत करीवन दोस्तो जल्दी से हमारे 20,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा देना और साथ में इस बेल के आइकन को भी ओल पर सेट कर लेना और कुछ सेंटरों की रिलेशन भरती के बार में भी आपसे चर्चा करने वाला हूं दोस्तो पंजाब रेजिमेंट सेंडर की रिलेशन भरती निकल चुकी है दोस्तो राजपूत की निकल चुकी है और दोस्तो जिनोंने ओनलाइन प्रोसेस नहीं किया है और जो कॉल लेटर आ सेन्टर की कि निकल चुकी है दोस्तो मैं नीचे बात करесяं तो पैरा की निकल्स कुण है दोस्तों मैं अट्लरी को आपकी वाई पूछ रही मैसेज कर रहे है । जो भाईों से मांफि शालता हूँ कि मैसेज का मेरे थोड़ सा रेपलाई नहीं हो पा रहा है इसलिए मैं निकल चुकी है गडवाल की निकल चुकी है आडशे के निकल चुकी है और में हाँ पर दोस्तो आपको बताना चाहताए आपू के लिगा talking से कर्की क seulement इससी परिकार से Yakए溢़ वीडियो देख सकते हैं आपको मिल जाएंगी अब दोस्तो अब बात कर लेते हैं कि अगर आप आर्मन कॉप सेंटर में जाना चाहते हो यहाँ पर ओनलाइन प्रोसेस हो चुका है तो आप कैसे जाओगे दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं भरती कव से कव तक स्टार्ट हो आप देख लेना आंद्र पर देहना जो भी हाँ पर उन दिन आपको जाना है ठीक है और दोस्तों अब उसके वाद हैं पर तीन अगर हम बात करें तीन यानिकी 2 दिसमबर को सीड़ेल नंबर 3 पर अगर आप देखोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके जो स्टेट हैं वो द देख लेना और दोस्तों यहां पर 4 दिसमंबर की बात करें तो मध्यपर्देश 26 १कर यह देख लेना और दोस्तों और मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे 5 दिसमबर, पांच, पांच दिसमबर, 10 दिसमबर, 14 दिसमबर, 16 दिसमबर, 21 दिसमबर, तो यहाएं पर आपके टेट हो लिए, आप स्टेट वाई देख लिए ना, आपकी वर्त ही कव है, आप काफी वाई पूछ रहे बहार की कव किये तो दोस्तों बहार की 14 दिसंबर किये राजिस्तान वालों की 16 दिसंबर किये दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूं हरियाना से तो दोस्तों जिसे पलवल मेवात पंजाब जम्मू कस्मीर की 10 दिसंबर किये दोस्तों यहाँ पर 2,956 अब बात ये हैं बाही अब जो जिन बाहीदों का रेजिस्टेशन रहे गया और वो कैसे इस सेंटर में रेजिस्टेशन कर सकते हैं कैसे भूदू क्वह भit हो चुका है वो YO जाएंगे और भागों को यह नहीं लेंगे तो दोस्तो मेरी तो आपसे यही request है कि दोस्तों अभी तो मैं इस चार्ट पर कुछ जादतर 99% सौरू कि ये चार्ट जो हमारा सही है ठीक है 99% ये चार्ट मैं बोल सकता हूँ कि सही नहीं भाई 1% मुझे भी रिक्स लग रहा है कि ये चार्ट फेक है ठीक है तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि जो बाहर रह गई है वह सेंटर में नहीं जाएंगे उनका जो भरती नहीं देख पाएंगे माल लोगी उनका खुदका ही वह सेंटर है और उनको नहीं पता कि यहाँ पर जो प्रोसेस था वह और रिजिस्टेशन का था पहले और वह हमसे रहे गया है अब हम भरती में नहीं लिए जाएंगे तो दोस्तों ऐसा नहीं है यहां पर कोई जानकारी और निकल के आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे तो आप हमारे साथ जुड़े रहना हमारे चैनल को साथ सब्सक्राइब करके रखना कोई भी जानकारी फिर से निकल के आप तक बताएंगे पर मैं तो यहीं बता सकता हूं कि भाई इसमें आपके जो बच्चे रहे गए वह भी जाएंगे कैसे जा सकते हैं वह भी कोई ना कोई अपडेट आएगा हम आप तक पहुंचाएंगे तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें चैनल को करें तो यह तो भाई गलत बात है जो सेंटर वालों की इन्हें को पहले बताना चाहिए था ना तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं चैनल को सब्सक्राइब करें कोई भी अपडेट निकल आएगा मैं अब तक पहुंचाएंगे मिलते हैं नेक्ट वीडियों में घ पहिंद बंदे मात्रम